नाकपूर क्राइम ब्रांच ने कारवाही करते वे शहर के विभिन ठिकानों से M.D. और गांजा बेच रहे तीन आरोपियों को गिरफतार किया है पहला मामला नंदनवन पुलिस टेशन का है तो दूसरा मामला बेल तरोडी पुलिस टेशन की हद का है क्राइम ब्रांच की कारवाही पहले नंदनवन में हुई जिसमें पुलिस को उप्त सुचना मिली थी कि आरोपी नंदनवन परिसर में M.D. लेकर आ रहा है और बेचने वाला है पुलिस ने जाल बिचहा तो कारवाही में 19 वरषिय प्यूश बोरकर को गिरफतार किया तो वही राकेश गरी नामक R.O.P. फरार होने में कामेब हो गया इस कारवाई में पुलिस ने कूल तीन लाखा माल जब्त किया है तो वही दूसरी कारवाई बेलतरोडी पुलिस टेशन की हत्की है जहाँ पुलिस को सुचना मिले थी कि निखिल गोयंग का नामक आरोपी मनिशनगर इलाके में गांजा लेकर आ रहा और जिसके बाद पुलिस ने दबिश्ती और आरोपी को गिरफतार किया आरोपी के पास से 13 किलो से जाधा गांजा बरामत किया है वही गांधी बाग बे रहने वाले शेख शाहिर शेख अनवर को भी गिरफतार किया है जानकारी है कि आरोपी गांधी बाग से गांजे का सप्लाय करता था और वही से तीसरा आरोपी पंकत साथों ने फरार बताया जा रहा है। आडि अपलेलेक साथ बेती पावडेग्राच वस्ताच जन्यान में आलाए। आडि छेक खेला ही आड़ा अपलेक्षा बताया के लिए। आड़े तेला कुड़े विचार को स्केलाना तर्टार निसा अनिपुटी तो माल तो गाली बागे थ्राइका आरोपी कोई अना तस्टा आपन त्या कारवाई ला कुड़े ने उल त्या आरोपी ला ता भया मदे ने पला अधी सोबशी दर्में पला की आणखी एकी सा आरोपी अ है जे चाक्तुम ने माल गे थासाका आरात्र बर आपलेया टीमने बरेस पर अपन ते आरोपी ला आ पाट पकुझ शकले बागे तो या संपूल कारवाई मदे तेरा पॉइंट आड़ ग्राम ची एंडी अपन जबत आणी जा वजन काटे आने इलेक्ट्रोनीस मेशिन ने ते मशिन आपन जबनाखे लिए ते दोन आरोपी आपन ताबेद ही दिल्में एक निखिल जगतीश गोयें कामोल रहें आड़ो आपन जबनाखे लिए ने जबनाखे लोगादे लोगादे लिए विकरी विकरीक भी कमिशन वर्ते ही करदा तो जूना ते लिए पाषवर्णी अल्ट्या प्रापते ज़ली उन्हें पुलिस अधिकारी ने लोगों से आवाहन किया है कि उनके पास ड्रक से संबंदित कोई भी जानकारी हो वह क्राइम ब्रान से साजा कर सकते है पुलिस उन पर कारवाही करेंगे आवाहन कर भी ज़ी आवाहन कर भी ज़ी पे आमसे गरिष्ट अधि कार्यानी सबेज अधिकारी ज़ी कि मोना समकोन समाझ अज या नशे चा आहारी गेल हो ए अपले एक जदरेशा ते शामदे वाया जाता है शेहर में ड्रक्स बेशने के मामलों में बड़ोतरी हुई है जरूरत है कि इन मामलों में कड़ी कारवाही होनी चाहिए अखिलेश भारत द्वाज के साथ प्रकाश शुंकलवार की रिपोर्ट